नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह अपने यूट्यूब चैनल Nirala Construction में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हुए आज आप सभी को एक 35 फीट बाई 40 फीट मतलब 1400 स्क्वायर फीट में बनता हुआ घर का काम अंदर से और बाहर से दिखाऊंगा। उसके साथ साथ इसे बनाने में कितना रुपया का खर्चा आया है उसके बारे में भी आप लोग को बताना चाहता हूं। तो अगर आप अपने लिए घर बना रहे हो या फिर घर बनाने का प्लानिंग कर रहे हो तो इस वीडियो को देखिए, आपको बहुत सारा आइडिया लग सकता है। बात करते हैं 40 फीट का यहाँ पे साइड व्यू का देख सकते हो, यहाँ पे टाई बीम का प्रयोग किया गया है ऑलमोस्ट तीन से सवा तीन फीट के आसपास का हाइट पे। और उसके साथ साथ इसके ऊपर में आप देखते हो तो डीपीसी का प्रयोग भी यहाँ पे किया गया है, लगभग ढाई इंची मोटा यहाँ पे डीपीसी का प्रयोग किया गया है। और यहाँ पे एक बीम का पैसा है वो बचा लिया गया है। जैसा कि आपको पता है कि डीपीसी के लेवल पे इस घर का फर्श है वो होने वाला है और तीन फीट से ज़्यादा अगर आप ग्राउंड लेवल से ऊंचा फर्श बनाते हो तो आपको एक टाई बीम देना पड़ता है और उसके साथ साथ एक कुर्सी लेवल का बीम आपको प्लेन बीम देना पड़ता है। तो एक बीम का पैसा बचाते हुए यहाँ पे जो डीपीसी का काम है वो किया गया है। उसके साथ साथ बॉक्सनुमा डिज़ाइन का आप देख रहे हो कि यहाँ पे डिज़ाइन का काम है वो किया गया है। उसके जस्ट ऊपर में आप आते हो तो आपको तीन फीट का बाहर निकला हुआ छज्जा भी नज़र आ जाता है। देख सकते हो कैंटिलीवर बीम का प्रयोग यहाँ पे किया गया है। और कॉर्नर पे आप देख रहे हो तो इस घर के लिए बनाया जा रहा है एक छोटा सा पोर्टिको। आप चाहो तो इसके रूप, रूम के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हो, रूम भी बना सकते हो। इसके लिए स्लोप डिज़ाइन में छज्जा का जो प्रयोग है वो किया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके ऊपर अगर आप चाहो जो स्लोप डिज़ाइन का छज्जा है तो छप्पर वगैरह भी आप लगा सकते हो। तो चलिए अब घर के फ्रंट की तरफ चलते हैं, उसके बाद जल्दी से इस घर के अंदर चलेंगे और देखेंगे कि अंदर से किस तरीक़ा से बनाया जा रहा है और इसे बनाने में कितना रुपए का खर्चा आया है। छत ढलाई तक का काम आप देख रहे हो कि ऑलमोस्ट कंप्लीट इस घर का हो चुका है। तो देखिए कुछ इस तरीक़ा से इस घर का जो फ्रंट भी है वो रखा गया है। लगभग बीचों बीच इस घर के लिए सीढ़ी रूम आपको देखने को मिल जाता है। और ये जो आप देख रहे हो लैंडिंग है सीढ़ी का, उसके ऊपर में ये हेडर रूम हो गया और उसके नीचे में आप देखते हो तो आपको एंट्रेंस भी देखने को मिलता है। ये पैरापेट का सिंपल डिज़ाइन, इधर में नीचे में कुछ ब्रिक वर्क किया गया, उसके ऊपर में ग्रिल लगाते हुए इसका लुक को बढ़ाने का काम किया जाना है। और दोनों तरफ से ये स्लोप डिज़ाइन में कुछ इस तरीक़ा से छज्जा का निर्माण किया जा रहा है, आप देख सकते हो। इसके ऊपर छप्पर वगैरह लगाते हुए इसका लुक को और भी आप बढ़ा सकते हो। तो इस तरीक़ा से इस घर का फ्रंट व्यू है। चलिए अब इस घर के अंदर चलते हैं और देखते हैं कि आखिर अंदर में किस तरीक़ा का काम है वो किया जा रहा है।
लगभग साढ़े छः फीट चौड़ा यहाँ पे आपको मिल जाता है सीढ़ी और सीढ़ी के नीचे ही यहाँ पे इंट्रेंस दिया गया है और उसके साथ साथ बगल में अगर आप पोर्टिको रखते हो तो जो ग्रिल वाला गेट है वहाँ से आप इंटर कर सकते हो पोर्टिको के द्वारा। जो कॉलम है उसके बारे में भी जान लेते हैं कि किस साइज़ का आखिरी कॉलम इस घर में लगाया गया है। तो 10 इंची बाई 10 इंची का कॉलम का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है। वो इसे नापते कैसे है उसे आप यहाँ पे देख सकते हो। ये जो आप देख रहे हो ये 10 इंची का है, उसके साथ इधर से भी अगर आप नापते हो तो 10 इंची का इसका आ रहा है। टोटल इस घर में 16 कॉलम का इस्तेमाल किया जा रहा है। 1400 स्क्वायर फीट में इस घर को बनाया जा रहा है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। इंटर के साथ ही आपको मिल जाता है यहाँ पे सीढ़ी और सीढ़ी अगर आप ऊपर में रेंटर रखते हो या फिर अगर आप दो से ज़्यादा भाई हो तो एक भाई नीचे एक भाई ऊपर में आसानी के साथ आप बंटवारा है वो कर सकते हो। इसीलिए यहाँ पे घुसने के साथ ही सीढ़ी दिया गया है। थोड़ा और आगे बढ़ते हो तो आपको मिल जाता है इस घर के लिए हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया और जहाँ मैं अभी खड़ा हूँ सीढ़ी के दोनों तरफ आपको एक एक बेडरूम यहाँ पे मिल सकता है। हालांकि यहाँ पे बाएं साइड में पोर्टिको का निर्माण है वो किया गया है। अगर आपको पोर्टिको नहीं चाहिए तो वहाँ पे आप दोनों तरफ से एक एक रूम ले सकते हो, बीच में सीढ़ी रूम। चलिए अंदर में और देखते हैं कि किस तरीक़ा से कंस्ट्रक्शन किया गया है। ये आप देख सकते हो कि लगभग 24 फीट बाई 16 फीट का यहाँ बड़ा सा आपको मिल जाता है इस घर के लिए हॉल। और ज़्यादातर इस घर का जो दरवाज़ा है वो हॉल से ही कनेक्टेड है। बात कर लिया जाए सभी दरवाज़ा का हाइट का, मतलब लिंटल लेवल का बीम का, तो सात फीट का यहाँ पे लिंटल बीम आपको नज़र आ रहा है। तीन फीट बाई सात फीट का यहाँ पे ज़्यादातर दरवाज़ा है उसका इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है, आप देख सकते हो। उसके साथ साथ घर का जो छत है उसका हाइट का बात कर लिया जाए तो ग्राउंड लेवल से दस फीट आपको क्लियर मिल जाता है। ये है इस घर के लिए पहला बेडरूम और मास्टर बेडरूम भी है। इसके लिए यहाँ पे अटैच्ड टॉयलेट बाथरूम का निर्माण है वो किया जा रहा है। आप देख सकते हो वो टॉयलेट बाथरूम था और ये है इस घर के लिए मास्टर बेडरूम। साइज़ का बात कर लिया जाए तो लगभग 12 फीट बाई 13 फीट का साइज़ रखा गया है। डबल खिड़की के साथ इस रूम को बनाया जा रहा है। दोनों तरफ से आपको एक एक विंडो देखने में मिलता है। उसके साथ साथ बात कर लिया जाए पीछे वाला कॉर्नर का, पीछे वाला कोना का, तो इस रूम के लिए भी आपको यहाँ पे तीन फीट बाई सात फीट का दरवाज़ा मिलता है। उसके साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक विंडो यहाँ पे और एक विंडो यहाँ पे, कॉर्नर पे आपको दो विंडो का यहाँ पे काम नज़र आ रहा है। विंडो का साइज़ चार फीट बाई चार फीट का ही रखा गया है। उसके साथ साथ आप देख रहे हो कि जो भी इस घर का काम को किया जा रहा है, मैं अभी हॉल और डाइनिंग एरिया में खड़ा हूँ। दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाता है इस घर के लिए कॉमन टॉयलेट बाथरूम, आप देख सकते हो, और ये है इस घर के लिए किचन। उसके साथ साथ इसके जस्ट बगल में मैंने बताया था कि सीढ़ी के दोनों तरफ से आपको एक एक बेडरूम यहाँ पे देखने को मिला है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो। यहाँ से हम लोगों ने इस घर में इंटर किया था।
और उसके साथ साथ दोनों तरफ से एक एक बेडरूम आपको देखने को मिल जा रहा था। ये है हॉल और डाइनिंग एरिया में एक छोटा सा बना हुआ इस घर के लिए पूजा रूम। आप देख सकते हो ये पूजा रूम है। ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो हॉल और डाइनिंग एरिया में भी इसे आप आसानी के साथ बना सकते हो। ढाई फीट बाई सात फीट का यहाँ पे दरवाज़ा है वो रखा गया है, आप देख सकते हो। उसके साथ साथ चलते हैं, ये आपके पास ऑप्शन मौजूद है कि आप इस जगह को पोर्टिको बनाते हो या फिर बेडरूम बनाते हो। साइज़ का बात कर लिया जाए तो लगभग तेरह फीट बाई बारह फीट के आसपास का इसका साइज़ भी रखा गया है। इसे पोर्टिको बनाया गया है, इसलिए काफ़ी इसे हवादार रखा गया है। दोनों तरफ से ग्रिल वगैरह का उपयोग यहाँ पे किया गया है और मैंने जो ग्रिल का दिखाया था गेट, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। आप चाहो तो इससे रूम भी बना सकते हो, ये आपके ऊपर है कि आपको किस तरीक़ा से कंस्ट्रक्शन करवाना है। इसके आगे में आपको मिल जाता है पूजा रूम। जो भी इस घर का अंदर का वाल है, जो इनर वाल है, उसे पाँच इंची के साथ ही रखा गया। आप यहाँ पे देख सकते हो, उधर किचन में भी देख सकते हो, टॉयलेट बाथरूम में देख सकते हो। मतलब जो भी अंदर का दीवार है, सारा दीवार को पाँच इंची के साथ रखा गया है। लेकिन आप प्रॉपर तरीका से कॉलम और बीम डिज़ाइन करवाए हो, प्रॉपर तरीका से बीम और कॉलम में उसका ख्याल रखो, तभी आप पाँच इंची का अंदर दीवार दे सकते हो। बाहर का दीवार दस इंची का था, आप देख सकते हो यहाँ पे भी। और उसके साथ साथ छत का जो ढलाई है उसका भी काम कंप्लीट यहाँ पे अच्छे तरीके से किया गया है, अच्छे फिनिशिंग से किया गया है। यहाँ पे खर्च के बारे में बात किया जाए तो थोड़ा सा और है, इसके बारे में आप जितना जानेंगे उतना अच्छा आप अंदाज़ा लगा पाएंगे। नीचे वाला आप देख सकते हो कि सॉइल फिलिंग का काम कंप्लीट किया गया है। इसके बाद ब्रिक सोलिंग का काम अभी बाकी है, फर्श बनाने का काम अभी बाकी है। ये जो आप देख रहे हो इस घर का जो इलेक्ट्रिक का काम है, इलेक्ट्रिक जो वायरिंग का काम है, उससे अभी ये स्टार्ट किया गया है, पूरा ये बिल्कुल भी नहीं हुआ है। तो इसका खर्चा इसमें इंक्लूडेड नहीं है। छत ढलाई तक का खर्चा मैं आप आपको अभी बताने वाला हूँ कि कितना इसे बनाने में खर्चा आया है। तो देखिए इस तरीक़ा से इस घर को बनाया गया है। बात किया जाए कि अब तक छत के ढलाई तक इस घर को कितना रुपये का खर्चा आया है, तो इस घर को बनाने में दस लाख रुपए से लेकर साढ़े दस लाख के आसपास में खर्चा आ चुका है। दोस्तों अगर आप पुराने मेरे व्यूअर हैं तो मैंने आप लोग को पहले भी इस घर का वीडियो दिखाया हुआ है, जबकि इस घर का सेंटरिंग वगैरह भी लगा हुआ था, छत का ढलाई जस्ट कंप्लीट हुआ था। तो आज मैंने आपको इसका आगे वाला वीडियो को दिखा दिया है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आप इस घर का नक्शा देखना चाहते हो तो आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो, नक्शा बनवाना है फिर भी आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। बहुत जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इंजीनियर प्रभात और हमारी पूरी Nirala Construction टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।